Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे हम इस वीडियो में deled प्रशिक्षुओं से रिलेटेड और बात की जाएगी स्पेशली बैक प्रशिक्षुओं से रिलेटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे जिसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें और आप सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपका एक सब्जेक्ट में बैक लगा है, दो सब्जेक्ट में बैक लगा है या फिर एक ही सब्जेक्ट में तीन बार बैक लग चुका है, यानी कि सिंपली कह सकते हैं जो प्रत्यावेदन वाले छात्र हैं उनके बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। तो सब कुछ इस वीडियो में चर्चा करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला तो आपका यही सवाल है कि जो बैक प्रशिक्षु हैं सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर, क्योंकि हाल ही में स्क्रूटनी रिजल्ट आया और बहुत ही एक सौ चौंसठ कैंडिडेट को पास किया गया, लेकिन बहुत सारे प्रशिक्षु का अभी भी बैक है, तो कहीं ना कहीं वो एग्जाम डेट का इंतज़ार कर रहे हैं, या फिर उनका ये सवाल है कि जो बैक पेपर है वो फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर जो परीक्षा हाल ही में होने वाली है उनके साथ कंडक्ट कराया जाएगा कि नहीं कराया जाएगा। तो सबसे पहली बात तो नहीं कराया जाएगा उनके साथ, क्योंकि और अलग से भी आपकी परीक्षा कंडक्ट नहीं कराई जाएगी। अब ये पेपर तभी होगा जब जो अभी थर्ड सेमेस्टर का पेपर दे रहे हैं, जब इनका फोर्थ सेमेस्टर का पेपर होगा, यानी कि छः महीने बाद, जैसे ही फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर का पेपर होता है उसके छः मंथ बाद जो है फिर से सेकंड एंड फोर्थ सेमेस्टर का पेपर कराया जाएगा। उसमें ही अगर आपका बैक लगा है तो फ्रेंड्स आप शामिल हो सकेंगे, क्योंकि परीक्षा नियामक प्राधिकारी जी का ये कहना है कि हम अलग से बैक प्रशिक्षुओं का पेपर नहीं कराएंगे। हालांकि कोरोना में ये देखने को मिला था कि अलग से कंडक्ट कराया गया था, लेकिन उस समय परिस्थितियों का हवाला देकर एग्जाम कराए गए। लेकिन अभी जो है अब आप जब नेक्स्ट सेमेस्टर के कैंडिडेट आएंगे, जो फ्रेश प्रशिक्षु आएंगे, उनके साथ ही बैक पेपर कराए जाएंगे। ठीक है, ये सिंपल बात हो गई। साथ ही साथ आपके और कमेंट्स आ रहे थे, देखिए इनका कमेंट है कि मेरी थर्ड सेमेस्टर मैथ में दो बार बैक लग गई है, तो क्या मुझे भी प्रत्यावेदन देना पड़ेगा? तो ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं जो कि कहीं ना कहीं चिंता का विषय है कि आखिर क्या करें क्या ना करें, क्योंकि deled में बैक लगना मतलब आपको पता ही है। अभी हाल ही में आप देख रहे होंगे कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको मौका मिल जाता है, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जो अभी तक संघर्ष कर रहे हैं, खासकर deled 2019 Batch कोरोना काल में उनकी परीक्षा कराई गई, पेपर जो है आउट ऑफ सिलेबस दिया गया और अब क्या ही कहा जाए, उसके बाद से इनको मौका भी नहीं दिया जा रहा है। हालांकि कोर्ट ने ये बार बार कहा है कि परीक्षा कराने में दिक्कत क्या है, आप इनकी परीक्षा ले लीजिए, क्योंकि deled में इतना पैसा बर्बाद किए हम लोग, इतना टाइम बर्बाद किए हम लोग, कम से कम एक मौका तो मिलना चाहिए ताकि अपना हम जो डिप्लोमा कोर्स है वो ले सकें, है ना। लेकिन यहाँ एस सी ई आर टी जो है कहीं ना कहीं आगे तो बढ़ रहा है, लेकिन पीएनपी अब यही है, ये आपस में पता नहीं कौन सा फैसला कर रहे हैं। कोर्ट तो बार बार कह रहा है कि एक मौका देना चाहिए, लेकिन आप सभी को मौका, क्योंकि अभी तक कोई नोटिस जारी नहीं की गई पीएनपी की तरफ से कि जो फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा है उनके साथ प्रत्यावेदन वालों की भी परीक्षा कराई जाएगी। अब उम्मीद यही है कि जल्द से जल्द जो फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर की नोटिफिकेशन अगर आती है परीक्षा परीक्षा फॉर्म को लेकर, तो उसमें अगर मेंशन किया जाता है तो ठीक है, अदरवाइज और संघर्ष करना पड़ सकता है, है ना। और ये सवाल जो था कि दो बार मतलब दो बार बैक लग गया है तो प्रत्यावेदन देना पड़ेगा, तो नहीं, किसी भी सब्जेक्ट में अगर एक ही सब्जेक्ट में तीन बैक लग जाता है तब आपको प्रत्यावेदन देना होता है, एक अप्लीकेशन देना होता है लिख के, ठीक है, एस सी आर टी पर जमा कर, करना होता है, या फिर आप अपने कॉलेज को ही दे सकते हैं अगर वो एक्टिव होंगे, लेकिन कॉलेज वालों का भी भरोसा नहीं है, आप सिंपली डायरेक्ट जो है एस सी आर टी पर जाकर दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें हो गई। और जो भी बैक प्रशिक्षु हैं आप सभी के कमेंट्स यही बार बार आ रहे हैं, तो अभी आपके पेपर नहीं होंगे। अभी आप अगर सीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो सीटेट की तैयारी करिए, अपने नेक्स्ट सेमेस्टर की तैयारी करिए, कंपटीशन की तैयारी करिए, है ना। और जो है आपको अभी थोड़ा वेट करना होगा, खासकर जो फोर्थ सेमेस्टर, क्योंकि उनका ये है कि जल्द से जल्द हमारा फोर्थ सेमेस्टर का अगर एग्जाम यहाँ करा दिया जाता है तो जो भी भर्तियाँ अपने स्टेट में नहीं लेकिन अदर स्टेट में जो भर्तियाँ आ रही हैं कम से कम वो तो भर्ती में वो शामिल हो पाएंगे। तो कहीं ना कहीं देखिए अलग से ये परीक्षाएँ कंडक्ट नहीं कराते हैं तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। बाकी अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए ही बेनिफिट होगा। Thanks for watching, take care.